हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि white sugar और brown sugar में फर्क क्या होता है और white sugar और brown sugar बनाने की अलग-अलग प्रोसेस क्या होती है। तो दोस्तों video शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो दोस्तों देर किस बात की है, आपको फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिसका नाम है Sahi Jawab. नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारे नए video का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो नॉर्मल शुगर और brown sugar है वो एक ही क्रॉप से निकलती है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि नॉर्मल शुगर जो है वो शुगर केन यानी कि गन्ने से बनती है और brown sugar किसी और चीज़ से बनती है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये दोनों तरीके की जो शुगर्स हैं वो एक ही क्रॉप से वहाँ पर बनती है, यानी कि गन्ने से ही बनती है। बाहर के देशों में एक अलग तरीके का क्रॉप भी होता है, शुगर बीट कहा जाता है उसको, तो उस तरीके के क्रॉप से भी वो लोग शुगर बनाते हैं। लेकिन इंडिया में ज़्यादातर करके हम गन्ने से ही हमारी शक्कर बना लेते हैं। तो इनमें फ़र्क क्या होता है? तो मेन डिफरेंस ये होता है कि आपको पता होगा, नाम से ही पता चलता है कि जो नॉर्मल शुगर है वो वाइट कलर की दिखती है और जो brown sugar है वो ब्राउन दिखती है। तो वो ब्राउन इसलिए दिखती है क्योंकि उसमें मोलासिस नाम का एक तत्व होता है। तो मोलासिस जो है वो एक तरीके से जो नॉर्मल शुगर हम बनाते हैं उसका एक बाई प्रोडक्ट है। तो नॉर्मल शुगर जब बनाई जाती है तब इस मोलासिस को एक सेंट्रीफ्यूज में डाल करके शुगर से अलग किया जाता है ताकि हमें पूरी सफेद शक्कर मिल सके। तो brown sugar में होता यह है कि पहले जैसे शुगर बनाते हैं वैसे ही बनाया जाता है, लेकिन ये जो मोलासिस है ये बाद में फिर से इसके अंदर ऐड कर दिया जाता है। तो ऐसा क्यों करते हैं? जब हमारे पास एक्चुअल शुगर है जो कि प्यूरिफाइड है तो हमें brown sugar की क्या ज़रूरत है? तो इसका आंसर ये है कि ये जो मोलासिस होता है इसमें थोड़ी बहुत जो है वो मिठास बाकी होती है। तो brown sugar जो बनती है तो वो मोलासिस मिला करके बनती है। तो ऐसा कहा जाता है कि brown sugar के अंदर मिठास थोड़ी सी ज़्यादा होती है और जो नॉर्मल शुगर है उसके मुकाबले brown sugar के अंदर फॉस्फोरस और कैल्शियम की मात्रा जो है वो ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि ये जो बचा हुआ मोलासिस होता है वो आप फिर से उसके अंदर डाल देते हैं। हालांकि ये जो डिफरेंस होता है बहुत ज़्यादा तो नहीं होता है, बहुत कम मात्रा में होता है, लेकिन होता है, क्योंकि जो नॉर्मल शुगर है उसमें से आप मोलासिस निकाल देते हैं तो थोड़ा बहुत उसमें आ, हम कह सकते हैं कि पोटेशियम या फॉस्फोरस या कैल्शियम का थोड़ा सा लॉस होता है। लेकिन दोस्तों इसके थोड़े से और भी न्यूट्रिशनल फ़ायदे हैं, हालाँकि बहुत ही थोड़े हैं, लेकिन वर्थ मेंशनिंग है। तो जो नॉर्मल शुगर आपकी होती है उसमें स्लाइटली ज़्यादा कैलोरीज होती है brown sugar के मुकाबले। तो जो आपकी नॉर्मल शुगर है, मान लीजिए आप एक टेबल स्पून यानी कि चार मिलीग्राम शुगर अगर आपने लिया, तो उसके अंदर आपको ऑन एन एवरेज 16.3 कैलोरीज आपको देखने को मिल सकती हैं। वहीं पर अगर आप brown sugar लेते हैं तो उसके अंदर आपको 15.3 की कैलोरीज मिलती है, यानी कि 1.3 कैलोरीज का फर्क पड़ता है। बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन फर्क ज़रूर पड़ता है। तो जैसा कि मैंने पहले कहा, इनकी जो प्रोडक्शन प्रोसेस है वो तो मैंने आपको बता ही दी है कि सबसे पहले गन्ने से जूस निकाला जाता है, फिर उसको उबाला जाता है, जिसकी वजह से वो कॉन्सेंट्रेट होने लगता है। बाद में इसे और ज़्यादा क्रिस्टलाइन करने के लिए और तरीके के केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है और बाद में इसको एक सेंट्रीफ्यूग में डाल करके इससे मोलासिस को हटा दिया जाता है, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा रिफाइंड white sugar मिलती है। हालाँकि उसके बाद भी जो नॉर्मल शुगर है वो कई तरीके के प्रोसेस से गुजरती है उसको और भी ज़्यादा रिफाइन बनाने के लिए, लेकिन वहीं पर जो brown sugar है वो भी white sugar ही होती है, लेकिन उसके अंदर बाद में फिर से मोलासिस मिला दिया जाता है। हालाँकि ये रिफाइंड brown sugar होती है, जो अनरिफाइंड brown sugar होती है उसका भी प्रोसीजर अलग ही होता है। वो जो brown sugar होती है अनरिफाइंड वाली, वो उतनी ज़्यादा रिफाइनिंग प्रोसेस से नहीं गुजरती है, जिसकी वजह से उसमें कुछ न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो ज़्यादा बच जाते हैं, क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा प्यूरिफाई नहीं किया जाता है, वो थोड़ा सा रॉ फॉर्म में होता है। तो कई बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स के अंदर आपको हो सकता है कि इस तरीके के ऑप्शन मिलते हैं कि क्या आपको brown sugar चाहिए या आपको नॉर्मल शुगर चाहिए। और ये जो brown sugar होता है वो थोड़ा सा कीमत में भी आपके नॉर्मल शुगर से स्लाइटली हायर होता है, क्योंकि ये आपको एक बार प्यूरिफाई करना पड़ता है शक्कर को, फिर से उसमें मोलासिस को ऐड करना पड़ता है, तो ये थोड़ी सी लंबी प्रोसेस हो जाती है। तो इसकी वजह से brown sugar का जो रेट होता है वो नॉर्मल शुगर से थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो दोस्तों अब हम ये जान लेते हैं कि ये तो हमने जान लिया कि इसके अंदर कैलोरी का फ़र्क होता है, थोड़ा बहुत मिनरल्स और फास्फोरस, कैल्शियम वगैरह का फ़र्क होता है, लेकिन इसका खाने के अंदर क्या असर होता है? तो अगर आपको किसी खाने को एक थोड़ा सा हल्का अलग कलर देना है, थोड़ा सा ब्राउनिश कलर देना है, तो वहाँ पर brown sugar का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ मोलासिस का अपना एक थोड़ा सा फ्लेवर होता है, तो अगर आपको आपकी डिश के अंदर थोड़ा सा अलग फ्लेवर भी ऐड करना है तो भी आप brown sugar का इस्तेमाल उसके अंदर कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने पहले कहा कि brown sugar जो है वो नॉर्मल शुगर से थोड़ी ज़्यादा और मिठास में हायर साइड पर होती है, यानी कि brown sugar थोड़ी सी ज़्यादा मीठी लगती है। तो अगर आपको कोई ऐसी चीज़ बनानी है जो कि हाईली मीठी होनी चाहिए, जैसे कि खीर हो गई या पेठा जिसे हम कहते हैं, आगरे का पेठा, तो ये चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा मीठी होती है। जलेबी बनानी है, बहुत ज़्यादा मीठी होती है, तो हो सकता है कि उसके अंदर आप brown sugar का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि आपको कम शुगर में ज़्यादा मिठास मिल सकती है। हालांकि हलवाइयों की दुकान में ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है, लेकिन हो सकता है कोई अगर घर पर बनाने की कोशिश कर रहा है तो वो नॉर्मल शुगर की जगह पर brown sugar को वहां पर प्रेफर कर सकता है। तो दोस्तों ये था पूरा लेखा जोखा कि आखिर white sugar और brown sugar में फर्क क्या होता है, इन्हें कैसे बनाया जाता है और क्यों brown sugar का रेट नॉर्मल शुगर से थोड़ा सा ज्यादा होता है। तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया है तो इस video को लाइक जरूर कर दीजिएगा।